Hey guys, welcome back to my channel kitchen queen Anjana. तो आज हम बनाएंगे बिना तेल के सूजी पालक का हेल्दी नाश्ता। इसे आप सुबह शाम के नाश्ते में आप इसे बना के इंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही रुई जैसा सॉफ्ट हमारा नाश्ता बनके तैयार होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। तो सबसे पहले हम इसके लिए हम चटनी बना के तैयार करेंगे। तो पैन के अंदर डालेंगे यहाँ पे हम एक चम्मच चने की दाल, एक चम्मच यहाँ पे हम उड़द की दाल लेंगे। साथ ही में यहाँ पे मैंने दो साबुत लाल मिर्च लिए है। गैस को यहाँ पे हम ऑन कर देंगे और एक बार इसके नमी हटा के इनको हम क्रिस्पी होने तक हम इनको पका लेंगे। ये देखिए क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अब इसके अंदर हम मैंने डाला है तीन से चार लहसुन की कलियाँ, साथ में एक मीडियम साइज़ का प्याज और दो यहाँ पे मैंने टमाटर लिए हैं और आधी चम्मच यहाँ पे मैंने लिया काली मिर्च का पाउडर। एक बार इन सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे। ये सब मिलने के बाद में इसके अंदर हम डालेंगे स्वादानुसार इसके अंदर नमक डाल देंगे। साथ में थोड़ा सा इसके अंदर हम पकाने के लिए इसके अंदर हम डालेंगे पानी और इनको प्याज और टमाटर को अच्छे से सॉफ्ट होने तक एक बार इनको हम पका लेंगे। गैस को यहाँ पे हम बंद कर देंगे। आप देख सकते हैं कि प्याज और टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। एक बार इनको ठंडा करने के बाद इसे हम निकाल देंगे मिक्सी के जार के अंदर और इसका बिल्कुल दरदरा, बिल्कुल हल्का सा दरदरा हम इसका पेस्ट बना के हम तैयार करेंगे। ये देखिए इसका पेस्ट हमारा बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो इसको हम तड़के के लिए यहाँ पे मैंने लिया है पैन के अंदर थोड़ा सा तेल, साथ में यहाँ पे मैंने राई ली है, थोड़े से कड़ी पत्ते डालेंगे और एक लाल मिर्च डाल देंगे और इस हमारा तड़का बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब इसे हम चटनी के ऊपर डाल देंगे और अगर चाहें तो आप इसे बिना तड़के के बगैर आप इसे खा के इंजॉय कर सकते हैं। चटनी हमारी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो अब चलिए नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधा कप सूजी ली है। सूजी आप मोटी या पतली कोई सी भी आप सूजी ले सकते हैं। इसे हम मिक्सी के जार के अंदर निकाल देंगे। साथ में डाल रही हूँ एक चौथाई कप यहाँ पे दही। तो आधा कप मैंने सूजी लिया है तो इसी के अंदर मैं डाल रही हूँ एक चौथाई कप दही। साथ में डालेंगे इसी के अंदर हम पालक। पालक को मैंने तीन से चार बार साफ पानी से अच्छे से धो लिया था और इसे भी हम इसके अंदर निकाल लेंगे। थोड़ा सा इसके अंदर हम पानी डालेंगे और बिल्कुल इसका चिकना पेस्ट बना के हम तैयार करेंगे। पेस्ट हमारा बनके तैयार हो चुका है तो इसे हम एक बर्तन के अंदर हम निकाल लेंगे और इसे हम ढककर 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए। 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि सूजी हमारी फूल चुकी है अच्छे से। तो अब हम इसके अंदर अब डाल देंगे स्वादानुसार नमक और साथ में थोड़ा सा इसके अंदर इनो डालेंगे और इन सभी को दोनों को अच्छे से हम मिला के तैयार कर लेंगे। दूसरी साइड में हाँ यहाँ पे हम पैन लेंगे, पैन को हम गरम करेंगे और गरम पैन के अंदर हम डाल देंगे यहाँ पे जो हमने बैटर तैयार किया था वो थोड़ा थोड़ा करके इसके ऊपर हम डालेंगे और बिल्कुल हल्के हाथ से इसके ऊपर हम इसको फैला देंगे। अब हम इसे दो मिनट के लिए इसे ढककर हम छोड़ देंगे। दो मिनट बाद हम देखेंगे कि हमारा नाश्ता बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो ये देखिए दो मिनट बाद हमारा नाश्ता बिल्कुल बनके तैयार हो चुका है और इसे दूसरे साइड से बिल्कुल हल्का सा हम एक बार इसको और पकाएंगे। अब हमारा बहुत ही सुपर हेल्दी बिना तेल के हमारा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। इसे हम टमाटर की चटनी के साथ में सर्व करेंगे या फिर आप इसे हरी चटनी के साथ में भी खा सकते हैं। बस हमारा बहुत ही हेल्दी सुपर हेल्दी नाश्ता हमारा बनके तैयार हो चुका है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।